ये जो जिहाद की बात चल रही है कि मुसलमान जिहाद फैला रहे हैं, अब जो है अब ये जो यूनिवर्सिटी से जो है वो फैलाया जा रहा है, Suresh chawanke के कहना है।
ये सुदर्शन चैनल वाला जो ना, ये तो खुद आतंकवादी है, ये आरएसएस का पिट्ठू है, ये तो दलाल है, ये भणुआ है, ये भणुआगिरी कर रहा है।
हाँ।
ये तो आज के जमाने में राजकुमार शिखंडी है, किन्नर है।
हम्म।
इसकी बातों को हिंदुस्तान में कौन सुनता है जी? ये तो आरएसएस के लिए दलाली करता है, ये तो मोसादों का एजेंट है, ये आईएसआई का एजेंट है। हमारे देश की संप्रभुता को, हमारे देश के भाईचारे को, हमारे देश की गंगा जमुना तहजीब को ये खंडित करना चाहता है आरएसएस। हिंदुस्तान कई टुकड़ों में चेंज हो जा, आरएसएस के यही बनता है। 370 धारा जब हिंदुस्तान से समाप्त की गई थी, मेरी चोटियां खड़ी हो गई थी कि क्योंकि हम, मुझे भय था कि इनकी साजिश कुछ है, जिसका परिणाम कुछ दिन बाद देखने को मिला कि चाइना हमारा लेह लद्दाख एरिया और गलवान घाटी, पेंगांग झील और तमाम पोस्टों के करीब पहुंच गई है और काफी हिंदुस्तान के भूभाग को कब्जा कर लिया। माननीय विदेश मंत्री श्री जयशंकर प्रसाद, एक मिनट सर, माननीय विदेश मंत्री श्री जयशंकर प्रसाद का बयान आया है कि इस समय हिंदुस्तान की हालत चाइना के मामले में इस वक्त जो है भयावह है।
ये बताइए कि आप हाँ। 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 हाँ।
उन्नीस सौ बासठ से बदतर स्थिति है। आरबीआई गवर्नर का अभी दो दिन पहले गाइडलाइन आया है कि हिंदुस्तान में गरीबी बेतहाशा बढ़ेगी और हिंदुस्तान के किसान बदहाल होंगे, क्योंकि इस देश के खजाने में रुपए पैसे नहीं हैं, बचे नहीं हैं, और ये देश लगभग लगभग उनके कथनानुसार दिवालिया होने के कागार पे पहुंच गया है।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। तो Suresh chawanke अपने आप को राष्ट्रवादी चैनल बताते हैं, हमारा राष्ट्रवादी चैनल है।
अरे वो जिस दिन मिल जाएगा हमारे जैसे लोगों को ना, पूर्व सैनिकों को, घुटनवा रख देंगे उसके मलपट पे, तरबूज के तरह से फट जाएगा देशद्रोही।
हाँ। हाँ।
इसका इस, इसकी इसके पिता उता सब जो है वो गद्दार रहे इस देश के।
हाँ। हाँ।
जैसे ग्वालियर राजघराना रहा है उसी तरीके से ये सब हैं, ये वर्णशंकर हैं।
हाँ। हाँ।
हाँ, ये राष्ट्रवादी चैनल है।
हाँ। हाँ।
अरे कांग्रेस की सरकार जिस दिन आएगी और इस देश के माननीय राहुल गांधी प्रधानमंत्री होंगे, उसी दिन ये जेल की काल कोठरी में मिलेगा। न्यायपालिका भी सही तरीके से न्याय देने लगेगी, चुनाव आयोग भी सही तरीके से निष्पक्ष और स्वच्छ चुनाव कराने के मूड में आ जाएगा।
हाँ।
क्योंकि इस समय तमाम ब्यूरोक्रेट, न्यायमूर्ति भयभीत हैं, कहीं हमारी हालत जस्टिस लोया की तरफ से किसी नाले में न पड़ा मिला हूँ, यह स्थिति है।
हम्म।
और गोदी मीडिया आजकल उनका सुशांत सिंह का चला रही है।
सुरे
सुशांत सिंह इस देश के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हैं, इस देश के जो है परमवीर चक्र विजेता हैं, इस देश के प्रधानमंत्री हैं। अरे भाई, देश में डेली आत्महत्याएं हो रही हैं, हत्याएं हो रही हैं, वो सीबीआई का काम है, पुलिस का काम है, न्यायपालिका का काम है, वो करती रहेगी। और मीडिया वालों को चाइना पे, इस देश की अर्थव्यवस्था पर और है जेई टीईटी की परीक्षा पे बोलने में इनको शर्म आती है।
हाँ।
ग्यारह अरब रुपया मोदी जी ने इस देश का उठा करके सब जितने दलाल राजकुमार शिखंडी टाइप के चैनल हैं उनको दे दिया है कि हमारा गुणगान करो, देशवासियों को बताओ कि मोदी सरकार बड़ी सफलता से काम कर रही है। जबकि सत्यता यह है कि मोदी सरकार की विदेश नीति, मोदी सरकार की अर्थव्यवस्था, आर्थिक नीति और मोदी सरकार की जो देश की नीति है सबसे घटिया स्तर पे पहुंच चुकी है। और उसका प्रमाण विदेश मंत्री ने, सीडीएस बिपिन रावत साहब ने, और जबकि राहुल जी दिसंबर से चिल्ला रहे हैं कि इस देश में आर्थिक सुनामी आने वाली है, इस देश में महामारी फैलने वाली है, और मोदी साहब जो है कह रहे हैं कि नहीं, कुछ होने वाला नहीं है भाइयों मित्रों, मन की बात, कुछ नहीं होने वाला है।
हम्म। सुदर्शन चैनल में वापस लौट कर आते हैं, उनके जो है ऑफिस में ही बताया गया एक अलग से रूम बना रखा है, बेड वेड सब लगा हुआ है ऑफिस के अंदर ही।
अय्यासबाजी करता होगा, घटिया ही करता होगा, वो अय्यासबाजी का अड्डा होगा उसके लिए, या वहाँ से हथियार उथियार सप्लाई कर सकता है। वो तो पिस्टल उस्टल लहराता है, उसका चैनल देखता कौन है? वो वो क्या बोलते टीआरपी हासिल करने के लिए उलूल जुलूल बयान दे रहा है, उसके चैनल को कोई देखता उखता नहीं है।
हम्म।
वो ना चे आंगन टेढ़ा सजनी हमहू राजकुमार वाली कहानी है उसकी।
हम्म।
अरे उस इन राजकुमार शिखंडियों की चिंता काहे करते हैं? देश फैसला और देश की जनता फैसला लेने जा रही है। बिहार में दशा देख रहे हैं, भाजपाई और जेडीयू के नेताओं की, विधायकों और एमपी को जनता कच्छे में ला रही है, पीट रही लाठी डंडे जूते चप्पल से।
हम्म।
मोदी जी को समझ नहीं आ रहा कि आने वाला दिन जो है और भी भयावह होने वाला है, जन आंदोलन होने की संभावना बलवती होते जा रही है।
हम्म।
जब पेट में रोटी नहीं होगी तो जान लीजिए इस देश की जनता रोड पर उतर करके इन संघियों को जूते जूते मार करके सात समुद्र पार फेंक देगी।
हम्म।
हाँ।
अरे ये बताइए, अब तो अब अमेरिका ये अमेरिका ने के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने बोला है कि भारत मत जाइए, वहाँ जो है आतंकवादी रहते हैं और आतंकवादी प्रवृत्ति के लोग वहाँ पर रहते हैं और जो है बुरी हालत हो चुकी है भारत की।
आतंकवाद।
अरे हमारे देश हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री महोदय श्रीमान नरेंद्र दामोदर दास जी के लंगोटिया यार वो थे, और, और जो चाइना के राष्ट्रपति हैं कौन जियोंग पोंग पेंग हैं वो हैं झूला झूले, और दोनों ने कस कर करके ऐसा ठोकर दिया है कि चारों खाने औधे मुंह हैं।
ट्रंप ने बोला है।
अब विदेश कहीं यात्रा पर नहीं जा रहे हैं। गल्फ कंट्री इनसे नाराज चल रही है, नेपाल इनसे नाराज चल रहा है, बांग्लादेश इनसे नाराज चल रहा है, बर्मा नाराज चल रहा है, भूटान नाराज चल रहा है, चाइना नाराज चल रहा है। ले दे करके अमेरिका इनका हाउडी मोदी फाउडी मोदी कहाँ गया? अरे संगियों बोलो बोलो माननीय मोहन भागवत जी, बुजुर्ग आदमी हो, राष्ट्रभक्त हो, कौन सी राष्ट्रभक्ति है आपकी? अरे आपके पूर्वज यहूदी थे, आप भी यहूदी हैं, ब्लड वही है।
हम्म।
जामिया जो है भारत के सेंट्रल यूनिवर्सिटी में नंबर वन यूनिवर्सिटी है। और ऐसे में सुदर्शन ने कहा है कि जामिया से जो है I S I S का जिहाद किया रहा है, क्योंकि जब से मुसलमान 45 जो I S बने तो ये क्या जिहाद है I S बनना?
असल बात है वो लिख लोढ़ा पढ़ पत्थर है, हाँ बकलोल है, टीका लगा देने से वो अपने आप को राष्ट्रभक्ति समझ रहा। मिलवा दीजिए किसी सत सनातनी ब्राह्मण से, मैं बता रहा हूं कि इनको छठी का दूध हिला दे, ये, इला, दिला देगा या दिला देगा।
हम्म।
मिलाइए, हमसे मिलवा दीजिए, और जहां से चाहे उस शास्त्रार्थ मुझसे कर सकता। गंगा जमुनी तहजीब को समाप्त करना चाहते हो, आज हिंदुज्म सबसे पहले अगर कभी खतरे में रहा है तो मोदी सरकार में हिंदुज्म खतरे में है, इस देश की अस्मिता खतरे में है, इस देश की बहु बेटियों की इज्जत खतरे में है, इस देश की आबरू खतरे में पड़ गई है, इस देश की अर्थव्यवस्था खतरे में पड़ गई है, इस देश की जीडीपी खतरे में पड़ रही है, इस देश के नौजवानों का भविष्य खतरे में पड़ गया है, इस देश के किसान बर्बाद हो चुके हैं, इस देश की सीमाएं सुरक्षित नहीं है, आंतरिक और बाहरी।
हम्म।
ये इस, इस देश का विकास तभी संभव है, इस देश की सीमाएं तभी सुरक्षित रहेंगी, वो सिर्फ कांग्रेस की सरकार में।
हम्म।
कांग्रेस लाओ देश बचाओ।
हाँ। अब तो क्या कहते हैं अर्थव्यवस्था में लगातार जो है मोदी जी सब कुछ जो है बेचते जा रहे हैं, लेकिन इस, इसके बाद भी अर्थव्यवस्था गिरती जा रही है।
नहीं, गांवों में कहावत है एक कि जो पुत्र अपने बाप की सजोई हुई धरती और संपत्ति को बेचता है तो हमारे वहाँ देहातों में उसे नालायक, कुकर्मी, आवारा कहा जाता है। वही हाल भारत सरकार की है।
फेसबुक में बहुत फ्लिपकार्ट से दस गुना ज़्यादा पैसा।
फ्लिपकार्ट।
मोदी सरकार ने फ्लिपकार्ट एक कंपनी है जो फ्लिपकार्ट जानते होंगे कंपनी है उससे भी दस गुना ज़्यादा पैसा दिया एड के लिए फेसबुक पर।
हम्म हम्म वो देगा नहीं, अलखी दास हैं जिसके लिए व्याकुल रहते हैं माननीय रविशंकर प्रसाद, भाजपा के तमाम नेता, वो इंडियन हैं, उसकी मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और उनकी बहन एबीपी में है। अब इनके जो जो है हिंसक बयान इन लोग दें या कुछ भी बयान दे, फेसबुक नहीं रोक सकता, वो कांग्रेस के बयान को रोकेगा। राहुल जी कह दिए भाजपा की पूरी कैबिनेट, मोदी सरकार की पूरी कैबिनेट पागलों की तरह से तमाम मीडिया वालों को बुला करके बयान और सफाई दे रहे हैं। बताइए,
नहीं, उसके साथ साथ ये भी कहा गया है ना कि उनको ऐड दस गुना जितना फ्लिपकार्ट पैसा देता है उससे दस गुना ज़्यादा पैसे देती है प्रचार करने के लिए।
उससे ज़्यादा प्रचार में जैसे प्रचार करते हैं ना अपना।
वो देंगे नहीं भाई, उनके बाप का पैसा है, आरएसएस के बाप का पैसा है, भाजपाइयों के बाप का पैसा है।
हम्म।
ये बताइए, पैंतालीस पैंतालीस सौ करोड़ आपने दिया है इलाहाबाद कुंभ मेले पे, पच्चीस सौ करोड़ रुपया आप दे रहे हैं राम मंदिर के निर्माण में, तीन हजार की पटेल साहब की मूर्ति लगाए और कोरोना महामारी में भीख मांग रहे हो। वही तो हमारे देश की हालत है, हमारे देश की प्रधानमंत्री की पीएम केयर फंड के बारे में कोई आरटीआई नहीं कर सकता। अरे सोनिया जी और कांग्रेसी बहुत बड़े बेईमान थे, बहुत चोर थे, देशद्रोही थे, लेकिन आपके कथनानुसार आरएसएस और बीजेपी जैसे प्रोपेगेंडा फैलाती थी, लेकिन आरटीआई से आप मांग सकते थे प्रधानमंत्री के ऑफिस की जानकारी। और माननीय मनमोहन सिंह जैसा साफ सुथरा नेक दिल इंसान, सोनिया जी जैसी, अब इस उनकी उमा भारती उन्हीं पार्टी के नेता है ना, उन्होंने कहा कि श्रीमती सोनिया गांधी एक अच्छी महिला है, एक अच्छी माँ है, एक अच्छी पत्नी है और एक अच्छी नेता हैं। यही बात नितिन गडकरी साहब, नितिन गडकरी साहब ब्राह्मण आदमी हैं, वो झूठ झटाई से नहीं बोलते हैं और ये फॉर्म नहीं करते हैं, इसलिए मोदी जी को पसंद नहीं है। संजय जोशी साहब उसी तरीके से हैं। बताइए, इनको तो हो चाहिए प्रज्ञा ठाकुर जैसी हीरोइन जो आतंकवादी रही है, जो सु-, सुनील जोशी आरएसएस के संघ प्रचारक को गोली मारी थी मोटरसाइकिल पे बैठ करके, और पहला एफआईआर शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में हुआ था, उनकी गवर्नमेंट में हुआ था और जेल गई थी।
चलिए।
तो ऐसे लोग पसंद हैं भाजपा को।
चलिए।
मैं आपके चैनल के मार्फत देशवासियों से अनुरोध करता हूं हाथ जोड़ के कि अगर देश को बचाना है, देश के संविधान को बचाना है, लोकतंत्र को बचाना है और नौजवान, बेरोजगार नौजवानों और विद्यार्थियों के भविष्य को बचाना है तो कांग्रेस लाओ देश बचाओ।